सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करें हमारे लेटेस्ट वीडियोस को देखने के लिए।
Hello and welcome to loveneesh sir ki class. आज की ये शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की worksheet worksheet नंबर 11 जो कि कक्षा सातवीं के विद्यार्थियों के लिए है, यह ली गई है हिंदी विषय से, जिसमें हम समझ रहे हैं पाठ हिमालय की बेटियाँ। आपको तो याद है कि इस पाठ के लेखक श्री नागार्जुन जी हैं और उन्होंने हिमालय की इन नदियों को बेटियों, माँ के रूप में, प्रेयसी के रूप में, बहन के रूप में देखते हुए, कल्पना करते हुए इस पाठ को लिखा है। और पिछले worksheet में हमने इसमें ये भी समझा था कि किस तरीके से नदी जो है वो अपने किन किन चरणों से होकर गुजरती है और कैसे कैसे लोग उसे देखते हैं, उनको अटखेलियाँ करते हुए देखते हैं, शांत भाव से भी बहते हुए देखते हैं। लेकिन जो आज की गतिविधि है ना, वो हमें हमारा ध्यान एक समस्या की ओर आकर्षित करती है और जिसके बारे में हम अपनी वर्कशीट्स में समय समय पर बात करते रहते हैं, और वो है जल प्रदूषण। क्योंकि हम सब जानते हैं ये नदियाँ हमारी जीवनदायिनी माँ हैं, क्योंकि ये हमें जीवन प्रदान करती हैं। जैसे माँ अपने बच्चे को जीवन प्रदान करती है ना, ऐसे ही ये नदियाँ भी अपने जल के द्वारा हम बच्चों को जीवन प्रदान करती हैं। लेकिन हम अपने क्रियाकलापों द्वारा अपनी इसी माँ को प्रदूषित करते रहते हैं और जिसका नुकसान हमें ही भुगतना पड़ता है। तो जो आज की गतिविधि है ना, वो इसी बारे में है। तो आप इसमें अपने सुझाव, अपनी कुछ समझ से बातें भी लिख सकते हैं। जो मेरे सुझाव हैं वो तो मैंने यहाँ पर लिखे हैं, अगर आपको इसमें कुछ और भी जोड़ना है आप इसमें और भी कुछ जोड़ के उसको लिख सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं मेरे साथ और समझने की कोशिश करते हैं। गतिविधि एक, प्यारे बच्चों, अपने आप को नदी मानते हुए एक पत्र के माध्यम से सभी देशवासियों से आप निवेदन करें कि वे आपके जल को साफ सुथरा रखने में आपकी मदद करें। तो यहाँ पर आपको एक पत्र लिखना है अपनी कल्पना से, जिसमें अपने आप को आपने एक नदी मानना है और देशवासियों से प्रार्थना करनी है कि आपके जल को वो साफ सुथरा रखने में आपकी मदद करें। तो चलिए इसको गतिविधि को करें।
प्रिय देशवासियों, मैं यमुना नदी हूँ। मैं दिल्ली के साथ साथ कई अन्य राज्यों के लिए भी जीवनदायिनी हूँ। मेरा जल लोगों को जीवन प्रदान करता है। दिल्ली की तो मैं एकमात्र नदी हूँ जो कि दिल्ली वालों के लिए एकमात्र पानी का स्रोत है, परंतु लोगों के क्रियाकलाप और कल कारखानों से निकलने वाले दूषित पदार्थों के कारण मेरा जल पीने लायक नहीं रहा। मेरा जल कई बार इतना प्रदूषित हो जाता है कि उसकी आपूर्ति रोकनी पड़ जाती है। जैसे अभी दो दिन पहले ही दिल्ली के लगभग सारे क्षेत्रों में मेरे पानी की आपूर्ति रोक दी गई, जिससे दिल्ली के लोगों को बहुत ज़्यादा परेशानी हुई। एक जीवनदायिनी माँ होने के नाते मुझसे यह देखा नहीं जाता कि मेरे बच्चे कितने परेशान होते हैं। इसलिए आप सभी से निवेदन करती हूँ कि मेरे जल को गंदा ना करें। कारखानों से निकलने वाले अपशिष्ट पदार्थों को बिना देखे पानी में ना बहाएं। इससे आप सभी को ही परेशानी होती है। कहीं ऐसा ना हो कि एक दिन मेरा जल इतना प्रदूषित हो जाए कि फिर कभी वह पीने के लायक ही ना रहे। इसलिए एक बार मेरे जल को प्रदूषित करने से पहले जरूर सोचें। आपकी प्रिय नदी यमुना। तो मेरा भी आप सभी से निवेदन है कि अपनी इस एकमात्र नदी को, जो दिल्ली की एकमात्र नदी है, जीवनदायिनी माँ है, अपनी इस जीवनदायिनी माँ को हम अपवित्र ना करें, प्रदूषित ना करें, क्योंकि इससे परेशानी हमें ही होती है। अभी जैसे आपने देखा ना कि दो दिन पहले पूरी दिल्ली में पानी की कितनी कमी हुई, ऐसा आगे बहुत बार हो सकता है अगर हम अपने क्रियाकलाप को के द्वारा प्रदूषित करने से, जल को प्रदूषित करने से नहीं रोकेंगे तो। अब चलिए शुरू करते हैं अपनी गतिविधि नंबर दो। गतिविधि नंबर दो है, निम्नलिखित नदियाँ जिन जिन राज्यों से गुजरती हैं उनके नाम लिखिए। आपको क्या करना है, यहाँ पर कुछ नदियों के नाम लिखे हुए हैं और वो किन राज्यों से होकर गुजरती हैं उनके नाम यहाँ पर लिखने हैं। जैसे उदाहरण के तौर पर गंगा का के बारे में लिखा हुआ है कि गंगा उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल से होकर गुजरती है। ऐसे ही बाकी नदियों के बारे में भी आपको लिखना है और अगर यहाँ पर मैंने कोई राज्य छोड़ दिया है तो वो भी आपको लिखना है। जैसे पहला है यमुना नदी, तो ये किन किन राज्यों से हो, होकर गुजरती है? हिमाचल प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा, दिल्ली, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश। फिर इसके बाद है ब्यास नदी या व्यास नदी, ये हिमाचल प्रदेश और पंजाब से होकर गुजरती है। फिर इसके बाद है गोदावरी नदी, जिसको हम दक्षिण गंगा के नाम से भी जानते हैं। यह महाराष्ट्र, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश राज्य से गुजरती है। फिर इसके बाद है कावेरी नदी, जो कि दक्षिण भारतीय नदी है और यह कर्नाटक और तमिलनाडु राज्यों से होकर बहती है। फिर इसके बाद आखिरी नदी है झेलम नदी, जो कि कश्मीर घाटी में बहती है और हर वर्ष जो पर्यटक, जो सैलानी कश्मीर घाटी में घूमने आते हैं, वो इसको देखकर पूरा पूरा आनंद उठाते हैं। तो इस प्रकार आपने इन दोनों गतिविधियों से ये समझा भी है कि ये जितनी भी नदियां हैं, भारत में बहने वाली जितनी भी नदियां हैं, वो हमारे लिए जीवनदायिनी बनकर हमारी ज़िंदगी को, हमारे जीवन को बचाने में लगी हुई हैं। लेकिन हम अपने क्रियाकलाप द्वारा इन्हीं को ही प्रदूषित करने में लगे हुए हैं। ऐसा दुनिया में कोई देश नहीं है जहां पर इतनी नदियां बहती हैं, इसलिए हम भारतवासियों को तो बहुत ज़्यादा फ़ायदा है इन नदियों से। तो कृपया इन नदियों को प्रदूषित ना करें, क्योंकि इससे हम ही को ही नुकसान होगा। तो आइए मिलकर हम संकल्प करते हैं कि आगे से हम नदियों में कभी भी कूड़ा नहीं डालेंगे, कभी भी उन्हें प्रदूषित नहीं करेंगे, क्योंकि इससे नुकसान हम ही को होना है। तो ये तो थी आज की worksheet. अगर मेरे इस तरह समझाने से आपको थोड़ा सा भी समझ में आया हो तो इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बहुत ज़्यादा शेयर भी कीजिए। और हाँ, मेरे साथ इसी तरह आसानी से worksheet को समझते रहिए, लेकिन ध्यान और मन लगाकर पूरी मेहनत और लगन के साथ पढ़ते रहिए। और अगर आपको कोरोना वायरस से बचना है ना, तो मास्क ज़रूर पहने, क्योंकि जब तक दवाई नहीं तब तक कोई ढिलाई नहीं। धन्यवाद।